पीज़ जैसे टेस्ट है कैसा टेस्ट है पीज़ जैसे टेस्ट है ओके चलो खाओ बहुत ज्यादा टेस्टी है आज मैं आपको एक और पराठा बताती हूँ बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी रहेगा बच्चों को पसंद भी आएगा और उनको लगेगा वो पीज़ा खा रहे है तो इस तरह से मैंने थोड़ी सी चुकुंदर ली यानि की बीट रूट उसे इस तरह से ग्रेट कर लिय इसको आपको आपको क्रम्बल कर लेना आप साथ में पहाइस मेंट नमक जिकान पीज़ा मिक्स मेरे पास पाकेट था था पिज़ा मिक्स का तो मैंने वही अधकर लिया आपके पास औरिगेनो है उससे बहुत अच्छा फ्लिवर आएगा परांठे में जो बच्चे बीट रूट नहीं खाते हैं उनको ये खिलाने का बहुत बढ़िया तरीका है साथ में मैं चीज स्लाइसिस यूज कर रही हूँ प्रोसेस चीज भी ग्रेट करके आप इसमें यूज कर सकते हो ठीक है मेरी बेटी खा लेती है चुक उंदर बेटा नहीं खाता है तो मैंने ये तरीका निकाला उसको खिलाने का लिवह को 100% होगा दो शाजएतने कहरें मैं अपने बच्चों की IMMUNITY कैसे STsky और मेरे चानल पर है लिंकद निचेया को डिस्कूर्प्य बॉक्स में पिसंट निचेय demost juste कि पेरेंट्स को यहीं रहता है कि हम बच्चे का वेट गेन कैसे करें बच्चे का वजन कैसे वड़ाए मुझे काफी पेरेंट्स के मैसेजिज आते हैं तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाली हूं कि मैं क्या-क्या चीजें वेट गेन करने के लिए फस्ट वेट गेन के लिए मेरे गयंअ कुल मेरे गर में बनते बहुत भी हैं। तो बच्चे जल्दी मोटे हो जाते हैं तो आप परांठा खिला सकते हैं इस तरीके से हेल्दी भी है और बच्चों को पसंद भी बहुत आता है मैंने दोनों बच्चों के लिए एक परांठा बनाया, उपर लगाया बटर और उसको पीजाशेप में कट कर दिया यह परांhta आप बच्चों को टिफिन में भी पैक कर सकते हैं इसको थोड़ा सा भंडा करो एक पीस के ऊपर एक पिस रखकर आप टिफिन में परांठा पैक करो बहुत अच्छा लगता है बच्चों को मेरे बच्चों को बहुत पसंद है आजकल बच्चों के टेस्टी इस तरीके के उनको यह चीज़े पसंद आती है तो बच्चों का वजन कैसे बढ़ाना है ये वीडियो मैं नेक्स्ट अपलोड करने वाली हूँ स्टे कनेक्टिट सब्सक्राइब करके रखना चैनल को बैल आइकन के साथ वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें थैंक यू बाबाई